नमस्कार मेरा नाम है सुरील कुमार और आप देख रहे हैं तलाश टीवी एक बिल्कुल ही नए और फ्रेस कबर के साथ मैं आपके सामने एक बर फिर हाजिर हूँ मामला पलामु संसदेच्छत से जुड़ा हुआ है पलामु संसदेच्छत में पिछले कई दिनों से कई हपतों से लगातार इस बात के चर्चा थी कि यहां पर सिर्फ बीडी राम जो भाजपा के प्रत्यासी है और आर जेडी की प्रत्यासी ममता भुया जो है उनके 20 कड़ा मुकाबला होने वाला है और इसी को लेकर लगातार चर्चा थी लेकिन अब इस सारी घटनाकरम में एक तीसरी इंट्री भी होने जा रही है और वह इंट्री है कामेसवर बैठा की कामेसवर बैठा जो है वो पूर्व में पलामु संसदेच्छत्र के सांसद रह चुके हैं और उनकी इंट्री बसप पर नक्सली होने का आरोप लगता रहा है और करीब करीब तीरपर मामले इन पर चलते रहे हैं कई मामलों में यह रिहा हो चुके हैं कई मामलों पर जवानत पर हैं वर्दमान में पूरी तरह से इनके मामलों की क्या चीते हैं मुझे पूरी जानकारी नहीं लेकिन यहां तक मुझे मालूम है बहुत से मामलों में बरी हो चुके हैं कामेसवर बैठा 2009 में जो है आपको बता दे जामुमो जामुमो की टिकट से 2009 में 2009 में जेमेम से ये चुनाव लड़े थे और जीत भी गये थे मामला सबसे बड़ा बात ये था कि एक नक्सली होने का आरोप लगने के बाजूद ये बंपर होट से जीते से उसमें और पूरे देश में इनकी चर्चा हुई थी पलामु संसते 36 से कामेसवर बैठा के जीत की चर्चा 2009 में पूरे देश में हुई थी और करीब ये भी आपको बता दे कि जब शांसत रहे थे 2009 में तो करीब करीब दो साल साथ महीने करीब ये जेल के अंदर ही रहते और वहीं से अपना शांसत होने का दाइतों को निभाते रहते उसके बाद ये जमानत में बाहर रहा भी हुए और उसके बाद फिर ये लगातार राजनीती में सक्रिय रहे हैं अब हुआ ये कि ये जो हैं फिर उसके बाद 2009 के बाद 2014 में 2014 में ये BJP को जोईन कर लिये थे बीजे पी से इनको टिककट मिल जायगा चुकि उसमें मोदी की लहर कापती थी इन्होंने सोचा कि मोदी लहर में फिर से नहीं या पार हो जाएगा लेकिन उसमें BJP ने इनको टिकट नहीं दिया तो ये तो तिर्मूल कांग्रेस से चुनाव लड़े लेकिन वह जीत नहीं पाय थे अब इस बार उसके बाद उन्होंने इन्होंने आर्जेडी को जोईन कर लिया था इसके बाद आर्जेडी में चले गए थे अब जरसल हुआ यह कि इस बार जो है आर्जेडी को सीट को लेकर तो लगा लगातार चर्चा का भी से बना रहा अब आर्जेडी के लिए एक ममतब हुआ और एक आपको आर्जेडी के सीट के लिए ममतब हुआ लगातार अपना दावा कर रहे थी और आर्जेडी ने इनको टिकर दे भी दिया तो पलामू संसद्य छेत्र जो था पलामू संसद्य छे यहां पर महा कटभंदर के अंदर आपको ममताभुया थी फिर उसके बाद कामेस्वर बैठा भी आरजेडी में थे तो अब चुकि आरजेडी में रहते हुए तो इनको टिकट मिलने से रहा लेकिन कामेस्वर बैठा हर बार चुनाव लड़ते रहे हैं और इनके पास कोई पहले थे छोड़ चुके थे और बीजैपि में जू है बीडी राम लगतार दो लबफाने बीजैडी रहा चुके हैं और उसके बाद इस बार बीजैपी ने इनको टिकट दे दीया है और ज्यादत दवाबह formalna सा अब सबसाथ इस तरह कि दावे लगतार हो लिए बीसपी को नहीं के विए अब मेर यह सबस्टे तकी है अब इस सारे चीजों के बीज जो है अब मामला यह होगा कि देखिए एक है कामेसर बैठा दूसरे हैं ममता भुणा अब तीसरे हैं आपके बीडिराम अब देखिए यहां पर जो है आपको तीनों दिगर देखिए यह भी कम नहीं है यह अपने आप में अच्छा खासा जनदार रखती हैं इनको आपको बीजेपी के होने काला पूरा मिल रहा है पिछले दोबार मिल चुका है और कामेसर बैठा पूर में आपको प्रत्यासी रह चुके हैं साथी सा सांसद रह चुके हैं तो इनकी भी फिल्ड में अपनी पकड़ है तो अब मामला मिला जुलाकर पलामु ममता भूईया को मिला था ठीकर तो उस समयल से ममता भूईया और बीडी राम इन दोनों के बीच जो है कड़ा मुकाबला समझा जा रहा था लेकिन जब अब एक कामेसर बैठा की हो गई है अब कामेसर बैठा को बसपा ने परत्यासी घोसित कर दिया है कि वह चुनाव लड करेंगे तो समझे कि अब मुकाबला जो है लगवक्त को निया हो जाएगा इसमें जो सबसे बड़ा जटकर लएगा वह आरजएडी को ही लगने वाला है क्योंकि ज्यादातर आपको देखें बीडी राम का जो है उनको मोदी का लाब मिले ना मिले ना मिले मोदी के राम के अब मिला जो ला करके यह है कि मामला पर इसारी बातों पर हमने फौन से जो है राजनुम्हिता से उन्हों से हमने पूछा कि कामेशोर बैठा के बारे में कि उन्होंने पार्टी ज्वाइन किया, आपका क्या कहना है तो उन्होंने कहा कि निश्ची दुरूप से बसपा जो है, अब मजबूत हुई है कामेशोर बैठा के आने से, और निश्ची दुरूप से इनका ये कहना है कि बाहरी लोगों को जैसे लोगों कहाना है कि यह सब बाहरी लोग है जिनको टिकट मिला हुआ है दूसरे पाटियों से आरजेडी से या बीजेपी से अब छेत्र की जनता जो है छेत्र के बेटा को चुणना चाहती है यह राजन मेता का काना है छेत्र के बेटा को यानि कहने कार थे कि कामेस्वर बैठा को चुनना चाहती है साथी साथ उन्होंने कहा कि पार्टी जो बसपा जो है अब उसका जनाधार जो है काफी मजबूत हो जाएगा कामेस्वर बैठा के आने से तो आप देखिए कि पहले जो मुकाबला समझा जा रहा था उससे अलग अब त्रिको को इस्टेंट पॉइंट नहीं लिया है लेकिन आपको यह बता दे कि गुरन राभ भी चुनाव लड़ने के लिए लगातार प्रयास करते रहे हैं अभी तब आप चुकी नमांकर होना है अभी तक तो गुरन राभ के तरफ सक को इस तरह का बात सामने देखने को नहीं मिला तो अगर यह न्यूज यह इंफोर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और इसको ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए और अगर हमारे चैनल बेलकुल नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें बहुत-बहुत धन अगनिवाल